Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you all are doing well. तो दोस्तों, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के बारे में। ये आपके किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम में पूछी जाती है, चाहे वो CTET हो, CGTET हो या अदर किसी भी स्टेट टेट एग्ज़ाम में। तो हम आज इसके बारे में पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें हम इसमें आज पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आखिर शिक्षा का अधिकार अधिनियम है क्या। तो इसमें आप सबसे पहले देखेंगे कि वर्ष 2002 में एक अमेंडमेंट तैयार किया गया था, जिसे आप कहते हैं छियासीवें संशोधन। उसमें अनुच्छेद इक्कीस ए यानी कि आर्टिकल इक्कीस ए के भाग तीन के माध्यम से छः से चौदह वर्ष के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया जाएगा। ये प्रावधान आपके छियासीवें अमेंडमेंट में दिया गया था, जिसके आर्टिकल नंबर इक्कीस ए में, उसके भाग तीन में ये प्रावधान दिया गया था कि आप छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को free education and compulsory education provide करेंगे, free and compulsory education provide करेंगे। तो इसको प्रभावी बनाने के लिए अगस्त चार 2009 को लोकसभा में यह अधिनियम पारित किया गया, जो कि एक अप्रैल 2010 से पूरे देश में लागू हो गया। देखिए, ये अधिनियम पारित तो 4 अगस्त 2009 को किया गया, लेकिन ये पूरे देश में लागू कब हुआ? 1 अप्रैल 2010 में। फिर इसमें आगे है कि आरटीई का ऑफिशियल नाम है, इसका पूरा नाम आप देखेंगे तो इसका नाम है the right of children to free and compulsory education act 2009, 2009, निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। कभी-कभी इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो आप इसे याद रखेंगे। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण धाराएं दी गई हैं, जिन्हें आप एक-एक करके देखिए। सबसे पहले है धारा बारह। RTE 2009 के अनुसार प्राइवेट स्कूलों में कितने प्रतिशत सीटें गरीब विद्यार्थियों के लिए आरक्षित होती हैं? तो वो होती है पच्चीस प्रतिशत। किसी भी स्कूल में आप अगर गरीब बच्चों को पढ़ाते हैं तो उनके लिए पच्चीस परसेंट सीट आरक्षित होती हैं। फिर आता है धारा तेरह। इसमें कहा गया है कि प्रति व्यक्ति फीस लेने पर शुल्क का दस गुना जुर्माना देना होगा। अगर आप किसी भी व्यक्ति से फीस लेते हैं तो उसका दस गुना जुर्माना आपको देना होगा। फिर आता है धारा चौदह में किसी बालक के पास जन्म प्रमाण पत्र न होने की स्थिति में विद्यालय में प्रवेश लेने से इनकार नहीं किया जाता जा सकता। अगर आपकी स्कूल में कोई बच्चा एडमिशन लेने के लिए आएगा और उसके पास अगर जन्म प्रमाण पत्र नहीं है तो आप उसे विद्यालय में प्रवेश देने से मना नहीं कर सकते, आपको उसे प्रवेश देना ही होगा। फिर आता है धारा पंद्रह, बच्चों को शैक्षणिक वर्ष एकेडमिक ईयर के आरंभ में प्रवेश किया जाएगा।
फिर धारा सोलह में आता है, स्टूडेंट को न तो क्लास में फ़ेल किया जाएगा और न ही विद्यालय से निकाला जाएगा। आप स्टूडेंट को ना तो फेल कर सकते हैं, ना ही उन्हें स्कूल से निकाल सकता है। बच्चा बहुत ही महत्वपूर्ण है आज की डेट में। फिर आता है धारा सत्रह, इसमें लिखा गया कि बच्चों को शारीरिक दंड देना और प्रताड़ित करना मना है। अगर आप बच्चे को किसी भी तरीके से दंड देंगे तो आप पर केस भी हो सकता है। फिर आता है धारा चौबीस, धारा चौबीस में आता है शिक्षक के कर्तव्य। धारा चौबीस में आपके शिक्षक के पूरे कर्तव्य बताए गए हैं। फिर धारा सत्ताईस में आर टी दो हज़ार नौ के अकॉर्डिंग शिक्षक को गैर शैक्षणिक कार्यों में नहीं लगाया जा सकता, सिर्फ जनगणना, चुनाव, आपदा प्रबंधन को छोड़कर। आप इन तीनों चीज़ों को छोड़कर आप शिक्षक को किसी भी शैक्षणिक कार्य में नहीं लगा सकते। फिर आता है आर टी, ये तो हो गई सारी धाराओं की बात। अब आता है कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें आप एक एक करके देखिए, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जिन्हें आप देखिए। सबसे पहला है आर टी दो हज़ार नौ के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में छात्र एवं शिक्षक का अनुपात होता है तीस अनुपात एक, मतलब तीस रेशियो वन में आपका प्राइमरी लेवल में शिक्षक और छात्र का एक क्राइटेरिया डिसाइड किया गया है। मतलब कि अगर आपके क्लास में तीस बच्चे हैं तो उसमें एक शिक्षक होना अनिवार्य है। फिर आता है आर टी दो हज़ार नौ के अनुसार उच्च प्राथमिक पर छात्र एवं शिक्षक का अनुपात होता है पैंतीस अनुपात एक, मतलब अपर प्राइमरी लेवल में आपके क्लास में अगर पैंतीस बच्चे हैं तो उसमें एक शिक्षक होना अनिवार्य है। फिर आता है आर टी दो हज़ार नौ के अनुसार कक्षा एक से आठ तक यदि प्रवेश दिए गए सदस्यों की संख्या दो सौ से अधिक है तो विद्यार्थी एवं शिक्षक का अनुपात हो जाएगा चालीस अनुपात एक, इसे भी आप याद रखेंगे। फिर आता है यदि प्राथमिक शिक्षक यदि प्राथमिक स्तर पर डेढ़ सौ से अधिक बच्चे हो तो इसके लिए प्रावधान एक प्रधान अध्यापक और पाँच शिक्षक की होती है। फिर आता है आर टी दो हज़ार नौ के अनुसार प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम शैक्षणिक घंटे व कार्य दिवस होता है आठ सौ घंटे और दो सौ दिन। ये तो हो गई प्राइमरी लेवल की बात। फिर आप देखिए कि अपर प्राइमरी लेवल में शैक्षणिक घंटे व कार्य दिवस कितने होते हैं, तो इसमें होता है एक हज़ार घंटे और दो सौ बीस दिन। इसमें आप इसमें आप देखेंगे कि 800 घंटे होते हैं तो इसमें 1000 घंटे और इसमें 200 दिन होते हैं तो इसमें 220 दिन। इसे आप याद रखेंगे। फिर आता है RTE 2009 के अनुसार शिक्षक के लिए एक सप्ताह में न्यूनतम कितने घंटे कार्य होते हैं तो होते हैं 45 घंटे। ये आपके एग्ज़ाम में बार बार पूछा जा चुका है तो इसे आप याद रखेंगे। फिर आता है RTE 2009 के अनुसार किस कक्षा तक बालक को निष्कासित नहीं किया जाता? क्लास एट्थ तक। आप बच्चे को एट्थ क्लास तक बाहर नहीं कर सकते, चाहे चाहे वो फेल ही क्यों ना हो, आपको उसे पास करना होगा, ना ही आप उसे विद्यालय से बाहर निकाल सकते हैं। फिर आता है अगला पॉइंट, इसमें कहा गया कि RTE 2009 के अनुसार कक्षा एक से पाँच तक के बालकों के लिए घर से विद्यालय की दूरी होनी चाहिए एक किलोमीटर। आप जितना नज़दीक अपने बच्चों को विद्यालय भेजेंगे उतना उनके लिए अच्छा होगा। फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट, RTE 2009 के अनुसार S M C school management committee का अध्यक्ष होता है अभिभावक, उनके पेरेंट्स। एक कमेटी तैयार की जाती है जिसका नाम है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, उसके अध्यक्ष होते हैं उनके पेरेंट्स। इस अधिनियम के अनुसार स्कूल के विकास के अनुदान एवं खर्च का उत्तरदायित्व विद्यालय प्रबंधन समिति का होता है। नेक्स्ट पॉइंट कि RTE 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को किस शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत पढ़ना चाहिए? वो है समावेशी शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत। फिर आता है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के बाद कक्षा आयु के अनुसार अधिक समझाती है। मतलब आप देखेंगे कि आपको एक ही क्लास में समान एज ग्रुप के बच्चे मिलेंगे अभी, क्योंकि जो नई नीति आई है एन ई पी 2020, उसमें साफ-साफ ये कहा गया है कि आप five plus three plus three plus four के अकॉर्डिंग ही बच्चों को पढ़ाएंगे। मतलब इसमें एज ग्रुप और क्लास डिवाइड कर दी गई है, इसीलिए आपको लगभग एक ही क्लास में सेम एज ग्रुप के बच्चे देखने को आजकल मिलेंगे। फिर लास्ट पॉइंट है RTE 2009 के अकॉर्डिंग दिव्यांग बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा 18 वर्ष तक है। देखिए सामान्य बच्चों के लिए है मुफ्त शिक्षा 6 से 14 वर्ष और दिव्यांग बच्चों के लिए है 18 वर्ष तक। इसे आप याद रखेंगे दिव्यांग और सामान्य बच्चों में। तो दोस्तों ये तो हो गई बात RTE 2009 की। इसके बाहर आपका क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, इसी के अंदर ही आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप अगर इस डॉक्यूमेंट को अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपका एग्ज़ाम आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो अगर आपको ऐसे ही और भी वीडियोस चाहिए तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। और आपको डेली ऐसी वीडियोस चाहिए तो चैनल से जुड़े रहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.